दोस्तों, आज की इस वीडियो के लिए लेकर आया हूँ आईपीएल और क्रिकेट की दुनिया के बड़े अपडेट्स। आईपीएल दो चौबीस की ऑक्शन पर बड़ी खबर, भारतीय टीम का कल से शुरू होगा वार्म अप मुकाबला। आईपीएल दो पच्चीस में बदल जाएँगे मुकाबलों का फॉर्मेट। विराट कोहली पर आई बहुत ही बड़ी खबर, टीम इंडिया सभी जगह है नंबर वन रियान पराग का आईपीएल के बाद बहुत ही बड़ा बयान, अंबाती रायडू को मिली धमकी और भी ढेर सारे अपडेट्स आईपीएल और क्रिकेट की दुनिया जुड़े आपको बताने वाले हैं। और बस आपको आराम से पूरा वीडियो अंत तक देखना है। दोस्तों, आपके लिए वीडियोस रोज लाते हैं और ये हमारे आईपीएल अपडेट सीरीज का आठ सौ छत्तीसवां वीडियो है। और यदि हमारे चैनल का ऐसा नहीं है तो बिना देर के हुए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। चलिए देखते हैं अपना सबसे पहला अपडेट। दोस्तों, ये अपडेट निकल कर आ रहा है आईपीएल दो पच्चीस के मेगा ऑक्शन को लेकर। आपको बता दें कि आईपीएल दो चौबीस में मिनी ऑक्शन हुआ था और आईपीएल दो पच्चीस में मेगा ऑक्शन होने वाला है और मेगा ऑक्शन को लेकर काफी सारी खबरें हमारे सामने आ रही हैं, जहां पर कुछ सूत्र यह बता रहे थे कि हो सकता है कि इस बार के आईपीएल के मेगा ऑक्शन में जो खिलाड़ियों का रिटेंशन नंबर है वह लगभग छह से आठ खिलाड़ी हो सकते हैं, या तो हो सकता है कि सभी टीमों को आठ से नौ RTM Card मिल सकते हैं। लेकिन इन सभी खबरों को गलत साबित करते हुए न्यूज एटीन के एक रिपोर्ट के मुताबिक बीसीसीआई इस साल भी मेगा ऑक्शन में वही थ्री प्लस वन के फॉर्मूला को लागू करने वाला है, जहां पर सभी टीमों के पास ऑप्शन रहने वाला है तीन खिलाड़ियों को रिटेन करने का और एक खिलाड़ी को वह राइट टू मैच कार्ड यानी कि RTM Card के द्वारा अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। तो आईपीएल दो पच्चीस के मेगा ऑक्शन में आपको चार खिलाड़ी ही रिटेन होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। इसके साथ ही इस बार का जो आईपीएल का मेगा ऑक्शन रहने वाला है वह एक बहुत ही बड़ा ऑप्शन रहेगा, क्योंकि खिलाड़ियों का बहुत ज्यादा उलटफेर रहने वाला है। विराट कोहली से लेकर रोहित शर्मा हो सकता है अपनी टीमों को बदल सकते हैं। और आईपीएल के ऑक्शन को लेकर जो भी अपडेट्स आती है सबसे पहले आपको हम अपने Telegram channel पर बताते हैं, तो बिना देर किए हमारे Telegram channel को डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से जरूर ज्वाइन कर लें। चलिए देख लेते हैं अपना दूसरा बड़ा अपडेट। दूसरी अपडेट निकल कर आ रहा है भारतीय टीम के वार्म अप मुकाबले को लेकर, जहां पर आपको बताना चाहेंगे team India T twenty world cup से पहले सिर्फ एक ही वार्म अप मुकाबला खेलने वाले हैं और यह वार्म अप मुकाबला बांग्लादेश की टीम के खिलाफ होने वाला है एक जून को। यह मुकाबला भारतीय समय अनुसार रात आठ बजे शुरू होगा। टीवी पर स्टार स्पोर्ट्स पर आप देख सकते हैं और मोबाइल पर हॉटस्टार पर आप देख सकते हैं। और आपको हमारे Telegram channel पर कुछ लिंक्स मिल जाएंगे जहां से आप आराम से इस मुकाबले का फ्री में मजा ले सकते हैं। वैसे स्टार स्पोर्ट्स में भी यह अनाउंस कर दिया है कि हॉटस्टार पर जितने भी मुकाबले होंगे यानी कि मोबाइल पर जो आप मुकाबले देखेंगे सभी फ्री में देख सकते हैं, कोई पैसा देने का जरूरत नहीं है। चलिए देखते हैं अपना तीसरा बड़ा अपडेट। दूसरा अपडेट निकल कर आ रहा है आईपीएल दो पच्चीस में क्या रहने वाली है आईपीएल के मुकाबलों का संख्या, यानी कि कितने मुकाबले आईपीएल दो पच्चीस में रहेंगे। आपको बता दें कि आईपीएल दो चौबीस तक ही यह हुआ करता था कि सभी दसों टीमों को चौदह मुकाबले खेलने होते थे, सात होम ग्राउंड में और बाकी सात अवे ग्राउंड में। लेकिन आईपीएल दो पच्चीस और आईपीएल दो छब्बीस में हर एक टीम को सोलह मुकाबले खेलने हैं, आठ होम ग्राउंड में और आठ अवे टीमों में, यानी कि कुल मिलाकर आईपीएल दो पच्चीस में आपको चौरासी मुकाबले देखने को मिलेंगे प्लेऑफ और फाइनल को मिलाकर। इसके साथ ही आईपीएल दो सत्ताईस में यह जो संख्या है वह अट्ठारह हो जाएगा, यानी कि हर एक टीम को अट्ठारह मुकाबले खेलने हैं, नौ होम ग्राउंड में और बाकी के नौ मुकाबले अवे ग्राउंड में होने वाले, यानी कि टोटल चौरानवे मुकाबले खेले जाएंगे प्लेऑफ और फाइनल को मिलाकर। तो जैसे जैसे आईपीएल के सीजन आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे मैचों की जो संख्या है वह भी बढ़ती चली जा रही है। इस पर आप अपनी राय में नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा कि क्या आईपीएल के मुकाबलों की संख्या बढ़नी चाहिए या घटनी चाहिए, कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए देखते हैं अपना चौथा बड़ा अपडेट। दूसरा अपडेट निकल कर आ रहा है विराट कोहली की तरफ से, जहां पर आपको बता दें Virat Kohli T twenty world cup के लिए अमेरिका बाकी टीम के खिलाड़ियों के साथ नहीं गए थे। उनका कहना था कि वह आईपीएल दो हज़ार चौबीस के बाद काफी ज्यादा थक गए हैं और उन्हें थोड़ा सा ब्रेक चाहिए था, जिसकी वजह से वह लेट से जाएंगे और कल वह अमेरिका के लिए रवाना हुए हैं। बाकी टीम के सभी खिलाड़ी पच्चीस मई को चले गए थे, तो वहीं पर विराट कोहली तीस मई को गए हैं और यहाँ तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से विराट कोहली अमेरिका के लिए रवाना हो रहे हैं, अपने फैंस को ऑटोग्राफ वगैरह दे रहे हैं और उम्मीद ऐसी जताई जा रही है कि जो टी वर्ल्ड कप का वार्म अप मुकाबला खेला जाएगा भारतीय टीम का, उसमें विराट कोहली शिरकत नहीं कर पाएँगे और आपको विराट कोहली सीधे आयरलैंड के खिलाफ पहले मुकाबले में भारतीय टीम की तरफ़ से खेलते हुए देखने को मिलेंगे। तो आप भी टी वर्ल्ड कप के लिए एक्साइटेड है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए देखते हैं अपना पांचवा बड़ा अपडेट। दूसरा अपडेट निकल कर आ रहा है भारतीय टीम की तरफ़ से। दोस्तों टी वर्ल्ड कप के पहले भारतीय टीम के लिए एक बहुत ही बड़ा मोटिवेशन यही रहने वाला है, एक बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट यह रहने वाला है कि भारतीय टीम फ़िलहाल में टी रैंकिंग्स में नंबर वन है, यानी कि दुनिया की नंबर वन टी टीम है। इसके साथ ही सूर्य कुमार यादव दुनिया के नंबर वन टी बल्लेबाज हैं। साथ में T twenty I cricketer of the year भी सूर्य कुमार यादव को ही साल दो हज़ार तेईस में मिला था। और भी ढेर सारे आईसीसी के अवार्ड्स भारतीय टीम के पास है, जहाँ पर test team of the year भी वही बने हैं। साथ में ODI team of the year भी उन्हें ही मिला है। तो आईसीसी रैंकिंग्स के हिसाब से भारतीय टीम सबसे प्रबल दावेदार है टी वर्ल्ड कप के लिए। अब देखिए इस तरह का रैंकिंग्स का क्या असर पड़ता है भारतीय टीम पर, वह तो वक्त ही बताएगा। इसके बाद कल एक फ़ोटो वायरल हुआ था जहाँ पर Rohit Sharma T world cup के ट्रॉफी के साथ फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। अब देखिए यह ट्रॉफी रोहित शर्मा उनतीस तारीख को उठा पाते हैं कि नहीं। चलिए देखते हैं अपना छठा बड़ा अपडेट। दोस्तों ये अपडेट निकल कर आ रहा है रियान पराग की तरफ़ से। दोस्तों रियान पराग से IPL 2024 में राजस्थान रॉयल्स की टीम को काफ़ी ज़्यादा उम्मीद था। ऐसा इसलिए क्योंकि वह आईपीएल में सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में सबसे ज़्यादा रन बनाने के बाद आ रहे थे और उनका प्रदर्शन आईपीएल में काफ़ी ज़्यादा शानदार रहा, जहाँ पर वह आईपीएल के तीसरे सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी बने विराट कोहली और ऋतुराज गायकवाड़ के बाद उन्होंने पाँच रन बनाए और स्ट्राइक रेट उनका 150 का था। और इसको लेकर उन्होंने एक बहुत ही पॉजिटिव बयान दिया है, जहाँ पर उन्होंने बताया है कि जिस तरह से वह खेल रहे हैं, उन्हें यकीन है कि वह भारतीय टीम के लिए खेलने वाले हैं। भले ही अभी उन्हें मौका नहीं मिल पा रहा है, लेकिन एक समय आने वाला है उनके करियर में जब वह भारतीय टीम की तरफ़ से खेलने वाले हैं। असल में रियान पराग जो बोल रहे हैं वह हकीकत भी हो सकता है, क्योंकि जो टी वर्ल्ड कप के बाद जिम्बाब्वे टूर है, उसमें रियान पराग का सिलेक्शन हो सकता है और उसमें वह भारतीय टीम की तरफ़ से खेलेंगे और उसके बाद वह अनकैप्ड खिलाड़ी नहीं रहेंगे। चलिए देखते हैं अपना सातवां बड़ा अपडेट। दोस्तों अपडेट निकल कर आ रहा है अंबाती रायडू की तरफ़ से। दोस्तों अंबाती रायडू पिछले साल ही आईपीएल से रिटायर हो गए थे और इस बार आपको एक कमेंटेटर और एक ब्रॉडकास्टर के रूप में देखने को मिले हैं। हालाँकि जब वह क्रिकेट खेलते थे तब भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी में घिरे रहते थे और ब्रॉडकास्टर बनने के बाद भी काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रहते हैं, काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सीज क्रिएट करते हैं अपने बयानों को लेकर, जहाँ पर उन्होंने IPL 2024 के दौरान विराट कोहली पर कुछ कमेंट कर दिया था और उनके इस कमेंट के बाद कुछ आरसीबी के फैंस ने उन्हें जान से मारने की धमकी तक दे दी है। अंबाती रायडू के एक दोस्त ने यह जानकारी दी है कि अंबाती रायडू की जो पत्नी है और उनके जो बच्चे हैं, उन्हें टारगेट किया जा रहा है। उन पर ऑनलाइन तो तरह तरह के कमेंट्स किए जा ही रहे हैं, साथ में उन पर पर्सनल अटैक्स भी किए जा रहे हैं। और ऐसा इसीलिए क्योंकि अंबाती रायडू ने विराट कोहली को लेकर यह कह दिया था कि विराट कोहली ऑरेंज कैप भले ही जीत गए हों, लेकिन आईपीएल का ट्रॉफी ऑरेंज कैप से नहीं जीता जाता है। साथ में उन्होंने यह भी बताया था कि किस तरीके से सीएसके को हराने का मतलब यह नहीं होता है कि वह ट्रॉफी पर कब्जा कर लिए हों। इसके साथ ही उन्होंने अच्छा बात यह कहा था कि विराट कोहली इतना ज़्यादा स्टैंडर्ड अपना हाई कर चुके हैं बैंगलोर में कि दूसरे खिलाड़ी उस स्टैंडर्ड को टच करने में सक्षम नहीं हो पाते हैं और इन्हीं सब कुछ बयानों के बाद अंबाती रायडू को इस तरह का धमकी मिला है। हालाँकि हमारे मुताबिक यह तो बिल्कुल ही गलत है क्योंकि कमेंटेटर्स और ब्रॉडकास्टर्स का काम होता है कुछ ना कुछ बोलते रहना और उनकी बातों को दिल से लेना मतलब कि यह कहीं से भी एक सच्चे क्रिकेट फ़ैन की निशानी नहीं है। चलिए देखते हैं अपना आठवां बड़ा अपडेट। दोस्तों, ये अपडेट निकल कर आ रहा है भारतीय टीम के हेड कोच को लेकर। आपको बताना चाहेंगे, कल ही हमने आपको बताया था किस तरीके से गौतम गंभीर हो सकता है कि टी वर्ल्ड कप के बाद भारतीय टीम के हेड कोच घोषित किए जा सकते हैं। हालाँकि इसको लेकर सौरभ गांगुली बिल्कुल भी खुश नहीं है। सौरभ गांगुली ने एक पोस्ट डाला है सोशल मीडिया पर, जहाँ पर उन्होंने यह लिखा है कि जो कोच का अहमियत होता है किसी की ज़िंदगी में, वह बहुत ही ज़्यादा ऊपर होता है और किसी भी खिलाड़ी के लिए एक अच्छा कोच होना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि वह उनका फ्यूचर को सेव करता है, चाहे तो वह मैदान पर हो, चाहे तो वह मैदान के बाहर हो। इसलिए बीसीसीआई को एक अच्छा कोच चुनना चाहिए। तो उनका जो स्टेटमेंट है वह यह दिखाता है कि सौरभ गांगुली गौतम गंभीर को लेकर ही निशाना साध रहे हैं, जहाँ पर गौतम गंभीर का जो ऑन फ़ील्ड है और ऑफ़ फ़ील्ड का जो कॉन्ट्रोवर्सीज है, वह सभी को पता है। वह काफ़ी ज़्यादा गुस्सैल है और काफ़ी सारे ऐसे ऐसे बयान देते हैं जिसकी वजह से कॉन्ट्रोवर्सीज होते रहता है और खिलाड़ियों के साथ उनका रिश्ता वैसे भी ठीक नहीं रहता है। जैसे कि हम पहले से जानते हैं कि इस तरीके से विराट कोहली और गौतम गंभीर के बीच रिश्ते ठीक नहीं है। तो ऐसे में यदि वह कोच बनते हैं गौतम गंभीर तो पता नहीं किस तरीके का गाइडेंस वह देंगे भारतीय टीम को। तो यह एक थोड़ा सा तंज कसा गया है सौरभ गांगुली के द्वारा गौतम गंभीर पर। इस पर आपकी क्या राय है नीचे में कमेंट में ज़रूर बताएगा। तो दोस्तों, यह थे हमारे आज के आईपीएल और क्रिकेट पर कुछ बड़ी खबरें। इस तरह की अपडेट्स और वीडियो आपके लिए हर दिन लाते हैं। तुम्हारे साथ आप बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।